हेलो दोस्तों, तो स्वागत है आपका ऑन the फौजी शो। आज का एपिसोड बहुत जोश टाइप है, ठीक है, फुल ऑफ मोटिवेशन। ये बंदा दीपक बिष्ट, ठीक है, रिमेंबर the name, ये बंदा कुछ करेगा भाई। इसने बंदे ने 12 अटेम्प्ट्स दिए, 7 बार स्क्रीन आउट हुआ, 2 बार कॉन्फ्रेंस आउट हुआ, बंदे ने गिव अप नहीं किया, पूरा जोश टाइप पुट इन मारा, ठीक है। नेवर गिव अप का एपिटमी है, ठीक है, सिंबल है भाई ये, ठीक है। बंदा 3 बार रिकमेंड हुआ और एक बार CDS IMA के लिए, एक बार AFCAT के लिए, एक बार indian coast guard के लिए, ठीक है। तो इसने ग्रेजुएशन के बाद जो दोनों पेपर है ना, CDS IMA और AFCAT, दोनों निकाले। तो आज हम इससे मिलेंगे, इसकी जर्नी के बारे में जानेंगे and it's a quite a motivational video, so ज़रूर देखिएगा बंदे का एटीट्यूड। आज के स्पॉन्सर्स हैं मी my self, ठीक है। <laughs> Starting English communication master class from 10th of July and हमारी ट्रेनर होंगी पलक गौतम मैम। सो पलक गौतम मैम जो है वो 8 साल से ज़्यादा का उनका एक्सपीरियंस है लैंग्वेज ट्रेनर में, 10,000 से ज़्यादा वो बच्चे ट्रेन कर चुकी हैं और एक्स BOCC की कोर्स कोऑर्डिनेटर और फैकल्टी थे वहाँ पे। लेकिन अब she is with us, यहाँ पे उन्होंने अपनी नई जर्नी शुरू की है और इनके हाथ से काफ़ी अफसर बन चुकी है इंडियन आर्मी के। सो आपको लैंग्वेज में अगर कोई भी दिक्कत है, you can join our master class. We are starting on the 10th of July. Timings will be in evening between 7 to 9 PM. तो बाकी डिटेल्स के लिए आप व्हाट्सएप कर सकते हैं इस नंबर पे 6355920890। आप व्हाट्सएप कीजिए, हमारी टीम आपको कांटेक्ट करेगी at the earliest. Don't have to call us, just message us. Our team will send you all the details and solve all your queries at the earliest. There are too many queries because ये हम कोर्स लॉन्च किया हुआ हमें 5-6 दिन हो चुके हैं। ये हमारा पहला इंटीग्रेशन है मेरे खुद के वीडियोस के साथ, ठीक है। So just be little patient and we will give you all our details. Seats are very very less because we are focus is on individual attention and this communication course has specifically been designed for guys जो अपनी Job Interviews देना चाहते हैं, जो हेजिटेंट होते हैं इंग्लिश बोलने में, जिनको ग्रामर सीखना है, जिनकी SSB है, interview, GD, lecturate, all in one course है। It will help you in all walks of your life. So if you are under confident in English, don't wait for God to come and help you, ठीक है। तुम आ जाओ, चुपचाप ये कोर्स ले लो। I guarantee you we have an amazing team, बहुत एक्सपीरियंस्ड है and we have a great product. We have been preparing for this for last 3 months. आ जाओ जल्दी से। For more details contact on this WhatsApp number on your screen and we would be glad to help you. Jai Hind. On to the video.
तू चलता चल, तू चलता चल, तू चलता चल, तू बढ़ता चल, तू बढ़ता चल, तू बढ़ता चल, तू लड़ता चल, तू लड़ता चल, तू लड़ता चल, तू बढ़ता चल, तू बढ़ता चल, तू बढ़ता चल।
जय हिंद, वंदे मातरम और भारत माता की जय। स्वागत है आपका द फौजी शो में। द फौजी शो में सामाजिक जिम्मेदारी की तरफ एक विनम्र कोशिश है। इस शो से इकट्ठा किया हर पैसा भारत के वीर फाउंडेशन में जाएगा ताकि हमारे शहीद भाई बहन की फैमिलीज को कोई भी आर्थिक समस्या ना आए। आपकी एक लाइक, शेयर और सब्सक्राइब से किसी की सहायता हो सकती है, क्योंकि मैं खुद एक ex-NDA हूँ और नेशनल डिफेंस अकेडमी में 3 साल ट्रेनिंग किया हूँ। मैं सम्मान करता हूँ हर उस भाई बहन का जो सरहद पर है, ताकि हम जैसे लोग, आप और मैं, चैन की नींद सो सके।
जय हिंद, वंदे मातरम एंड भारत माता की जय। स्वागत है आपको on the Fauji show. Today we have with us very special guest Deepak Bisht. So Deepak Bisht की बड़ी इंटरेस्टिंग और मोटिवेशनल स्टोरी है, ठीक है, which he has lived and he is here to share his experience. ठीक है, 12 SSB attempts he has given, 7 times screen out, 2 times conference out and 3 times he has got recommended thrice. Once for Coast Guard, second IMA, CDS and third for AFCAT. So heartiest congratulations first of all, Deepak, on your recommendation.
Thank you so much sir, and thanks a lot for inviting me.
And
तो
बिल्कुल यार, thank you so much for accepting the invitation rather, because इतना कुछ सीखने को मिलेगा बच्चों को तुझसे।
thank you sir.
So I'm sure this will be a great experience.
हाँ जी, हाँ जी।
And guys, heads up, तुम लोग पता है कमेंट सेक्शन में सब बदमाश लोग हो, ठीक है। He is only 23 years old, ठीक है। तो कमेंट सेक्शन में <laughs> ये लिखना मत करो कि ये टेरिटोरियल आर्मी के लिए नहीं है।
<laughs>
<laughs> तो इसलिए he was born in the year 2000, ठीक है। He just looks very mature, ठीक है। So दीपक यार, पहले तो तू ये बता कि कहाँ से तेरे को ये मोटिवेशन मिली कि मैं फौज में जाना है मेरे को।
सर बेसिकली फौज का मोटिवेशन तो मैंने नाइन्थ में ना एनसीसी ज्वाइन की थी। तो बेसिकली क्या था, जिस स्कूल में मैं गया, राजकीय प्रतिभा विकास विद्यालय दिल्ली स्कूल है, दिल्ली गवर्नमेंट स्कूल का है। तो वहां पर ना एनसीसी थी नहीं इनिशियली। तो आई टुक ए लीड की एनसीसी से, तो वहां से एक बेसिक मोटिवेशन था।
अच्छा,
तो सीएटीसी अटेंड किया, फिर सीएटीसी कैंप अटेंड करने के बाद I got, फिर वहां से उसके बाद फिर सर बेसिकली मैं ना रानीखेत से बिलोंग करता हूँ। तो रानीखेत में कुमाऊं रेजिमेंटल सेंटर है। तो जब भी मैं घर जाता था तो मुझे पता चलता था कि इधर से इनका लड़का जो है जब फौज में भर्ती हो गया है, उनका लड़का फौज में भर्ती हो गया है। तो that was another motivation कि भाई मुझे भी ज्वाइन होना है। बट वही है कि जवान नहीं ज्वाइन होना था, अफसर ज्वाइन होना था। Then फिर sir the best part is कि मेरे पिताजी का बड़ा रोल था इसमें। मतलब उन्होंने मेरे को ना स्टार्टिंग से ही सपने फिर दिखाने शुरू कर दिया कि एनडीए नाम की भी एक चीज होती है, सीडीएस नाम की भी एक चीज होती है। तो that took another role कि भाई अब जो है एनडीए और सीडीएस ही करना है। तो वहां से सर फिर आगे सब कुछ बढ़ता चला गया। 11th में साइंस ले ली, then फिर NDA attempt, CDS TS attempt दिए, then फिर सीडीएस के लिए मैंने डीयू में एडमिशन लिया हुआ था रामानुजन कॉलेज में। तो जैसे ही I took admission I started joining the societies and all. तो मैंने जाते ही फिर सोसाइटीज ज्वाइन करी और वन ऑफ my friend जिनका अपना खुद का एनजीओ है काइंड बींग्स, तो उसको ज्वाइन किया सर। फिर उसके बाद ना ऐसे मैं जो है सोसाइटीज ज्वाइन करता रहा, कम्युनिटी इवेंट्स कराता रहा, एनजीओ में मुझे बहुत रोल मिला कि वे रिस्पॉन्सिबिलिटीज लेनी है। तो जब मैं पहली बार फर्स्ट इवेंट में गया एनजीओ के, तो I thought कि भाई ठीक है नॉर्मली होगा, बट सर सामने ना मिरांडा हाउस और ये डीआरसी वगैरह की लड़कियां जो है पहले दिन आकर के 10 लाइंस बोली इंग्लिश में, खट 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 खट। तो I was like कि अब तो क्या है कि अगर तुम एक प्रोजेक्ट मैनेजर की रोल पर हो और <laughs> तुम जो उनसे कम्युनिकेट नहीं कर पाओगे तो it will be a big hurdle for you ना। तो सर उसके बाद फिर इन लोगों के साथ काम करते करते काफी ज्यादा बूस्ट हो गया। Then फिर जब मैं अपनी मैथ सोसाइटी में था तो पहले उसका मार्केटिंग हेड था, तो लोगों को पिच करना था स्पॉन्सरशिप्स वगैरह के लिए, तो वहां पर भी काफी ज्यादा कॉन्फिडेंस मिला कि कैसे बात करनी है लोगों से। एंड ऐसे ही वुमेन डेवलपमेंट सेल में भी सेम रोल था। तो इन सारी चीजों ने ना सर कंबाइंड एक बूस्ट दिया मुझे कि भाई कैसे कॉन्फिडेंस बिल्डअप करना है और कैसे कम्युनिकेट करना है, कैसे बात करनी है। तो वो जो 2 साल से ग्रेजुएशन के मेरा AFCAT का फर्स्ट अटेम्प्ट था, उसके बाद का 2021 में, तो 2020 और 2019 का जो 2 साल था सर, उनमें काफी ज्यादा चेंज आया, पर्सनालिटी में भी और कम्युनिकेशन में भी और इंटरेक्शन वगैरह में भी। तो इन सब ने काफी हेल्प किया।
And then you give your first CDS and AFCAT written.
Yes sir. Sir
So you clear it in first attempt.
yes sir, sir first AFCAT दिया वो क्लियर हो गया। Then AFCAT के लिए मैं जो है उस टाइम पर मैंने ऑनलाइन गाइडेंस लिया था एमास से, एमास ग्रेटर नोएडा में। तो सर वहां पर क्या हुआ कि वहां से सब कुछ सीखा। तो उसके बाद मैं अंदर हुआ, स्क्रीन इन हुआ, पहली बार स्क्रीन इन हुआ चौथे अटेम्प्ट में। तो उसके बाद वहां पर कॉन्फ्रेंस आउट हो गया। Then sir उसके बाद कंटिन्यूअसली 4 बार मैं स्क्रीन आउट हुआ, AFCAT के लिए, सीडीएस के लिए, कोस्ट गार्ड के लिए और फिर AFCAT के लिए। मतलब पहले मैं गया 4 AFSB Varanasi, then फिर मैं गया इलाहाबाद, और उसके बाद फिर मैं जो है कोस्ट गार्ड के लिए गया था, इस कोस्ट गार्ड के स्क्रीनिंग प्रोसेस में, और उसके बाद फिर मैं दोबारा देहरादून गया AFCAT के लिए। तो यहाँ पर फिर 4 बार स्क्रीन आउट हुआ। तो सर यहाँ पर तो मुझे ऐसा लगता है कि जब एक बार तुम्हारे ऊपर वो रिपीटर वाला ठप्पा पड़ जाता है ना, तो सिनेरियो बहुत चेंज हो जाते हैं। मतलब पहले मैं फ्रेशर एंट्री में था तो मैं थोड़ा बहुत कंट्रीब्यूट कर देता था तो सब चल जाता था, बट उसमें नहीं चल रहा था। तो इसमें ना सर, इसमें क्या था कि मैंने फिर सारे के सारे जितने भी टेलीग्राम पर ग्रुप वगैरह है सब ज्वाइन किए, ठीक है, उनमें दबा के जो है रोज पीपीटी वगैरह की प्रैक्टिस करी। और दूसरा सबसे बड़ा रोल था, एक मेरा फ्रेंड बना ये 1 FSB में जब मैं कॉन्फ्रेंस आउट हुआ था, तो मैं और उसने जो है हम दोनों ने साथ साथ प्रैक्टिस स्टार्ट करी। मतलब मार्च 2021 से लेकर के अभी तक की बात है, हम लोग रोज प्रैक्टिस कर रहे थे, मतलब हम दोनों के फैमिली में हमारी इतनी बात नहीं होती थी, मतलब मेरी अपने घर पे इतनी बात नहीं होती घर वालों से जितनी हम दोनों की आपस में होती है। हम सुबह पार्क में मिल रहे हैं तो भी पीपीटी स्क्रीनिंग ये सब डिस्कस कर रहे हैं, शाम को मिल रहे हैं। तो मुझे यहाँ पर लगता है कि फ्रेंडशिप बहुत बड़ा रोल प्ले करती है। तो वहां पर फिर हम लोग, और वो कभी भी स्क्रीन आउट नहीं होता, तो उसने थोड़ा बहुत बताया कि कैसे करना है। फिर मैंने थोड़ा बहुत वो तिकड़म नहीं होती कि जैसे मान लो कोई बच्चा ग्रुप डिस्कशन में बहुत ज्यादा बोल रहा है तो उसको अप्रिशिएट कर दो, very nice point given by chest number this. तो जैसे ही उसको हम अप्रिशिएट करते हैं तो अपनी तरफ आ जाता है थोड़ा सा। तो ये सारी चीजें करी। और एक और चीज सर स्क्रीनिंग के लिए तो कि सबसे बड़ा गेम जो मुझे लगा वो है कि ग्रुप गोल। सर मोस्टली क्या होता है ना कि हम लोग ना इंडिविजुअलिज्म की तरफ चले जाते हैं कि मेरी स्टोरी मेरी स्टोरी, बट सर जहां पर हम लोग ये भूल जाते हैं ना कि ग्रुप का सबसे बड़ा फंडा है, तो वो चीज सबसे बड़ा ब्लंडर है। मेरा एयरफोर्स वाला जो अटेम्प्ट था जिसमें मैं 1 FSB Dehradun वाला, सर वहां पर क्या हुआ कि एक पिक्चर थी जिसमें दो तरीके की थीम्स बन रही थी दो पूरे ग्रुप में। एक था रनिंग करा रहे थे और एक था जो है वो क्लीननेस ड्राइव करा रहे थे। तो सर अब यहाँ पर क्या है, रनिंग और क्लीननेस ना आधा आधा ग्रुप डिवाइड हो गया था। तो वहां पर मेरे माइंड में आया कि क्यों ना हम लोग प्लॉगिंग ड्राइव करा दें। प्लॉगिंग में क्या होता है सर, हम रन कर रहे होते हैं और उसके साथ साथ हम लोग बेस भी पिकअप करते हैं। ये आइडिया मुझे आया एनजीओ से ही, क्योंकि मैंने किया हुआ था एनजीओ में ये सब, तो वहां से मुझे आइडिया आया और मैंने ये बोला। तो सर वही बात थी कि जैसे ही मैंने दोनों ग्रुप्स को जो डिवाइड हो गए थे सब ग्रुप में उनको कनेक्ट किया तो सब लोग मेरे साथ आ गए। तो that was a major point. मुझे लगा कि जैसे ही हम लोग ओपन माइंड तरीके से सोचते हैं ना थ्रू आउट that screening और ग्रुप डिस्कशन प्रोसेस, तो कहीं ना कहीं ऐसा पॉइंट मिल जाता है जिसको हम लोग उस टाइम पर बोल पाते हैं कि अच्छा ऐसा कर लेते हैं। तो वो एक बड़ा वो था। और बाकी सर 4 बार स्क्रीन आउट में थोड़ा ये तो होता ही है कि बार बार घर आ रहे हैं तो दोस्त भी पूछते हैं भाई एक दिन में आ गया। तो <laughs> वहां पर मेरे फ्रेंड्स का काफी बड़ा रोल था कि जब मैं एक दिन में आता था ना तो वो मुझे ले जाते थे। तो बाहर हम लोग घूमने उमने जा रहे हैं, फिर मिठाई उठाई खा रहे हैं, तो उसके बाद फिर जो है वहां पर वो चीजें वो लोग जो है थोड़ा सा टोन डाउन कर देते थे कि अरे ठीक है अगले अटेम्प्ट में हो जाएगा। तो वो एक और बड़ा रोल था।
ठीक है। मैं तो मेरे काफी दोस्त हैं जो स्क्रीन आउट होते हैं, ठीक है, एंड वहीं पे रुक जाते हैं, इलाहाबाद भोपाल 5 दिन घूम कर फिफ्थ डे पे हाँ पापा कॉन्फ्रेंस आउट हो गया, टिकट कर दो। बट
नहीं सर, ये इसका तो ये था कि मैं ना साथ साथ कोचिंग भी पढ़ा रहा था। लॉजिक मेवन क्लासेस करके कोचिंग इंस्टीट्यूट है, तो वहां पर मैं इकोनॉमिक्स पढ़ाता था। तो जैसे मैं दोस्त बोल रहा हूँ तो वहां पर भी जो फैकल्टीज हैं वो दोस्त जैसे ही हैं। तो उनका रोल ये था कि सर मैं ना यहाँ पर टेस्ट बना करके चले जाता था। जब भी मेरा एसएसबी आता था उससे पहले मैं टेस्ट शेड्यूल कर देता था। टेस्ट तो मैं 5 ही दिन के शेड्यूल करता था, बट वो पता है कि मुझे मैं पहले दिन में आ जाता हूँ, ये मुझे पहले से नहीं पता था। <laughs> तो मैं 5 दिन का टेस्ट शेड्यूल करके उनको दे के जाता था। तो ये एक मुझे लगता है कि रिस्पॉन्सिबिलिटी हमेशा रहती थी कि मुझे वापस आना है और फिर आगे आकर के फिर वही पेज से स्टार्ट करना है पढ़ाना वढ़ाना। तो मेरी एब्सेंस में वो लोग काफी बढ़िया तरीके से टेस्ट वेस्ट सब कंडक्ट कर लेते थे।
यार तुमने दोनों पेपर क्लियर किए हैं, CDS and AFCAT, तो थोड़ा वो strategy, what is strategy, what is ideal resources, थोड़ा शेयर करें ऑडियंस से।
हाँ सर, AFCAT और CDS का क्या है ना सर, AFCAT क्लियर करना बहुत ज्यादा आसान है CDS के मुकाबले। और CDS में मुझे लगता है कि सर CDS में ना हमें कभी भी टॉप नहीं मारना, मतलब पूरे 100-100 नंबर नहीं लाने तीनों पेपरों में। एक स्ट्रेटेजिक गेम है। जैसे अगर मैं आपको इंग्लिश का बताऊं तो इंग्लिश में सर गिने चुने PYQs से पता चल जाता है कि पैटर्न क्या आ रहा है, तो अगर हम उन्हीं PYQs पर प्रैक्टिस करते जाएं तो वो हो जाता है। और मुझे सबसे ज्यादा प्रॉब्लम होती थी इंग्लिश वाले पेपर में, क्योंकि सर इंग्लिश के पेपर में ना 80 तक का स्कोर मुझे लगता है कि तुम्हें जीएस में बचा लेता है, है ना। अगर तुम इंग्लिश में स्कोर कर दो 80 तक तो जीएस में बढ़िया हो जाता है। तो मेरा 80 तक पहुंचता नहीं था। तो सर इसके लिए क्या है कि एक बार ही ना मुझे लगता है कि जो ग्रामर वाला पूरा पार्ट है कि वर्ब नाउन प्रोनाउन, ये पूरा कोर्स एक बार ही तो करो ही। तो इसके लिए ना टेलीग्राम पर बहुत सारे सर जो है फ्री वीडियोस पड़ी हुई हैं, ठीक है, किसी भी टीचर की उठा लो, फ्री वीडियोस फ्री कोर्स पड़ा हुआ है। तो अगर एक बार ही बैठ करके नोट्स बनाना, मैंने अपनी एक इंग्लिश की नोटबुक बनाई थी जिसमें मैंने ग्रामर का पूरा लिखा था A to Z। तो वहां से मुझे वो वाले क्वेश्चंस में हेल्प हुई कि ये वर्ब है या नाउन है जो अंडरलाइन करके दे देता है। उसके बाद एरर्स में बहुत हेल्प हो जाती है इनसे। तो ये सारी चीजें ना इंग्लिश में हेल्प करती हैं। और उसके साथ साथ सर प्रैक्टिस बहुत जरूरी हो जाती है। टेलीग्राम पर ना काफी सारे ग्रुप्स हैं जिनमें क्विज होती है डेली इंग्लिश की। तो हम लोग क्या करते थे, उन वो लोग जो है टॉपिक दे देते कि आज इसकी क्विज होती है। तो मैं क्या करता था कि जो है सुबह रिवाइज कर लेता था, शाम को जाकर के क्विज अटेंड करता था। तो इससे भी प्रैक्टिस हो गई, बाकी मॉक तो हम दे ही रहे हैं उससे भी प्रैक्टिस हो रही होती है। सर जीके के लिए अगर मैं बोलूँ, जो जीएस का पेपर है उसमें साइंस वाला पार्ट हर कोई कर लेता है अगर वो साइंस बैकग्राउंड से है, क्योंकि 9-10 तक की आती है एनसीईआरटी, एनसीईआरटी से काफी कुछ हो जाता है। और दूसरा PYQs बहुत ज्यादा रिपीट होते हैं साइंस के पेपर में तो खासकर, तो अगर मैं PYQs करके जा रहा हूँ तो फिर तो भी हो जाता है। और सर रही बात बाकी वाला जो पोर्शन है उसमें बहुत बहुत ही स्ट्रेटेजिक तरीके से पढ़ना है। जैसे पॉलिटी पढ़ लो, पॉलिटी के खूब सारे क्वेश्चन आ जाते हैं। तो जैसे ही हम पॉलिटी पढ़ रहे होते हैं तो फिर पॉलिटी से काफी सारे क्वेश्चन कवर होते हैं। अब जैसे ज्योग्राफी है तो ज्योग्राफी में सर सारा नहीं पढ़ना ना, एक अपना जो है करंट्स पढ़ लो, है ना, और फिजिकल ज्योग्राफी का पार्ट पढ़ लो। 11th class की जो एनसीईआरटी है सर वो भी मुझे लगता है कि अगर एक बार ही रीड कर लो तो हो जाता है। मतलब मेरे साथ तो क्या था कि मैं 11th 12th को पढ़ा रहा था तो मैं उनसे पूछता रहता था। तो जब मैं उनसे डाउट पूछ रहा होता था ना तो वो मेरे को बोलते थे कि ये टॉपिक नहीं समझ में आया, तो मैं उसके लिए खुद पढ़ लेता था, फिर उनको भी पढ़ा देता था। तो ये एक हेल्प हो जाती थी। बाकी मैथ्स वाला पार्ट है सर कि if you are अगर 9th 10th maths सही से कर रखी है तो उसमें कोई प्रॉब्लम होगी नहीं, क्योंकि 9th 10th की ही बेसिक मैथ्स है उसमें तो ये है। और मैथ्स में प्रैक्टिस काफी ज्यादा चाहिए, मतलब मॉक वगैरह लगा लो, मॉक वगैरह अटेम्प्ट कर लो तो हो जाता है।
और जीएस के रिसोर्सेस?
जीएस के रिसोर्सेज का, जीएस के लिए सर एक तो मैंने बताया कि पॉलिटी मैंने लक्ष्मीकांत से पढ़ी थी, और अगर जैसे किसी को नहीं लक्ष्मीकांत जचती है तो फिर उसके लिए यूट्यूब पर देख सकते हैं, वीडियोस है वहां पर। और नहीं भी है तो फिर जो है ना सर कि वो एक सर है जो सुप्रीम कोर्ट के लॉयर भी है I guess, वो उन्होंने यूट्यूब पर पूरा का पूरा एक्सप्लेन वर्जन में डाला हुआ है, उनकी पूरी प्लेलिस्ट है लक्ष्मीकांत की, तो वहां से भी पढ़ी जा सकती है।
वो जो बॉल्ड हैं थोड़े।
हाँ हाँ सर, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ, सिद्धार्थ क्या नाम है?
हाँ, सिद्धार्थ सिद्धार्थ अरोड़ा नाम है I guess.
हाँ शायद।
तो उन्होंने, हाँ, उनकी वीडियो भी हेल्प कर जाती है। और ज्योग्राफी के लिए तो सर मैंने ना जो है 11th 12th की एनसीईआरटी पढ़ी थी, तो 12th की एनसीईआरटी कुछ काम की नहीं है उतनी, बट 11th की एनसीईआरटी बहुत काम की है सर। 11th की जो दोनों पार्ट है ना वो बहुत हेल्प करते हैं, मतलब उसमें ऐसा है कि वो रीडेबल है, एक बार ही पढ़ो और पढ़ के हो जाती है। तो वो किया था ज्योग्राफी के लिए। तो बाकी साइंस तो सर उससे हो जाती है। हिस्ट्री का पार्ट सर ये है कि बीच में ना मैंने सैनिक स्कूल और जो है मिलिट्री स्कूल्स के बच्चों को एंट्रेंस के लिए तैयार करा रहा था, तो उसने भी काफी हेल्प किया कि उन बच्चों को मैं तैयार करा रहा था तो उनको पढ़ाते पढ़ाते मेरे को चीजें रिवाइज होने लगी, और जब वो रिवाइज होने लगी तो मेरा जीएस वाला पोर्शन अच्छा हो गया था।
और AFCAT में यार लोग कहते हैं पेपर आसान है, लेकिन आपको मेरिट इन होने के लिए एक नंबर चाहिए, right?
Yes sir.
So how to score exceptionally well in AFCAT कि मेरिट आउट ना हो बंदे?
हाँ सर, सर AFCAT में ना मुझे लगता है कि अगर 200 प्लस लाओ तो ही शॉर्ट शॉर्ट चांसेस होते हैं। दो इस बार तो बढ़िया है, इस बार तो मेरिट सही गई है, बट पिछले साल तक यही था कि अगर 200 प्लस लाओगे तभी मेरिट इन होने के चांसेस होते हैं ज्यादातर, मतलब पीसी के लिए, एडमिन पीसी की अगर मैं बात करूँ तो सर वहां पर मुझे लगता है कि जैसे रीजनिंग और मैथ्स, ये दोनों तो शॉर्ट शॉर्ट होते ही होते हैं, मतलब जिसका मैथ्स बढ़िया है, जो सीडीएस के लिए पढ़ रहा है उसका रीजनिंग और मैथ्स वाला पार्ट पूरा हो जाएगा। इंग्लिश में कभी कभार एंटोसिनो परेशान करते हैं, बाकी इंग्लिश वाला पोर्शन हो सकता है, बट जीएस के लिए ना सर, जीएस बहुत ज्यादा जो है प्रेडिक्टेबल नहीं है, उसमें अनप्रेडिक्टेबल वाला पार्ट है। तो उसके लिए स्टैटिक जीके वाला जो पोर्शन है उसमें ना सर स्टडी आईक्यू की बहुत सारे वो पड़े हुए हैं पीडीएफ्स, स्टडी आईक्यू चैनल जो है उनके पीडीएफ पड़े हुए हैं, जैसे क्रिकेट के ऊपर पीडीएफ है, ऐसे ही जो है फुटबॉल के ऊपर, तो गेम्स के पीडीएफ्स है, ऐसे ही स्टैटिक जीके का जो अपना वाटर चैनल्स वाला पोर्शन है उसके पीडीएफ है। Then ऐसे ही स्टैटिक में जो अपना ओल्ड हिस्ट्री वाला जो पोर्शन है कि फर्स्ट और लास्ट वाला, उन सबके ना सर पीडीएफ पड़े हुए हैं, तो उनको एक एक बारी पढ़ भी लेना, उनसे जस्ट गो थ्रू हो जाए तो वो भी काफी हेल्प कर जाता है। और बाकी रही बात सर, मॉक टेस्ट का बहुत बड़ा रोल होगा कि जैसे टेक्स्ट बुक है, टेक्स्ट बुक पर खूब सारे मॉक मिल जाते हैं, तो वहां से daily daily mock test attempt करेंगे तो जीके के पोर्शन में बहुत सारे क्वेश्चन हमें पता चल जाते हैं कि क्या आ रहे हैं क्या नहीं आ रहे हैं। और अगर दूसरा तीसरे दिन का शिफ्ट है पेपर का, तो पहले दूसरे तीन दिन से ये भी आइडिया लग जाता है कि क्या चेंज हो रहा है, जैसे पिछले साल वाले पेपर में चेंज आया था थोड़ा बहुत, क्योंकि पहले क्या होता था 32 और 18 होता था, अब इन्होंने 30 के आसपास क्वेश्चंस कर दिए थे इंग्लिश के उठा करके, तो वो एक थोड़ा सा है। तो ये सारे चेंजेस जो है पता चल जाते हैं पहले दूसरे पेपर से। तो 200 प्लस के लिए तो आई से कि जो है जीके पर काफी ज्यादा फोकस करना पड़ेगा, क्योंकि वहां पर सर हम क्वेश्चंस छोड़ नहीं सकते। अगर मैं बोलूं कि अगर मैं मान लो 32 और 18 इधर भी कर देता हूँ रीजनिंग और मैथ्स जोड़ करके, तो भी मेरे 150 मार्क्स ही बनेंगे। आगे का जो गेम मुझे ले जाना है पूरे 50 नंबर का, वो इंग्लिश और जीके नहीं ले जाना है, तो यहाँ पर हेल्प करता है वो।
अब you have cleared it multiple times, CDS and AFCAT, ठीक है। So you are going for SSB again, you are getting either screened out or conferenced out. So how to handle failures? कि यार मैं फिर I have failed myself, my parents या my teachers. बच्चों में ये काफी डाउट रहता है, how to handle failures.
Sir बिल्कुल सर, ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट लगता है मुझे इसको हैंडल करना, क्योंकि मैंने तो काफी बार हैंडल किया हुआ है। बट सर ये है कि यहाँ पर मुझे क्या लगता है कि जैसे ही हम स्क्रीन आउट होते हैं ना, तो हमारा एक जो इनर मोटिवेशन आता है ना वो टूटता है, बिल्कुल टूटता है कि यार मैं पहले दिन यहाँ से जो है भोपाल गया और भोपाल में जाके स्क्रीन आउट हो गया और मैं वापस आ रहा हूँ। तो सर यहाँ से जाने वाला तो पार्ट ठीक है, जब वहां से अकेले ट्रेन में आ रहे होते हैं ना, वो बहुत ही बहुत ही ज्यादा डीमोटिवेटिंग पार्ट होता है। मतलब वहां पर ऐसा लगता है कि पहले दिन में वापस आना है, तो how to face people, मतलब अपने घर वालों को कैसे फेस करें, जब वो फोन करके बताना होता है ना कि मैं स्क्रीन आउट हो गया फिर से, तो वो वाला जो है सबसे बड़ा पंगा है। इसके लिए सर ये था कि अपना जो जैसे मेरे को था कि मुझे आर्मी ज्वाइन करनी है किसी भी हालत में, तो मैंने ना जब मैं रनिंग वनिंग करता था तो रनिंग वनिंग में भी ये मैं यही देखता था कि मैं अपने माइंड में वो विजुअलाइज करता था कि प्लस चेस्ट नंबर मिलेगा, तो मैं प्लस चेस्ट नंबर के पीछे भाग रहा हूँ, बस यही सोच रहा होता था। या फिर सर अदर देन that जैसे अगर हम ये देखते हैं कि क्या करना है, तो मैंने ना जहां पर मैं पढ़ रहा था उसके सामने वाली जो वॉल है उस पर मैंने चीजें चिपकाई हुई थी कि क्या नहीं करना। तो मेरी एक अपनी डायरी है, उस डायरी में मैंने ये लिखा था कि किस अटेम्प्ट में मैंने क्या ब्लंडर किया। जैसे किसी अटेम्प्ट में मैंने ये किया कि वो बोलते हैं कॉमन ग्रुप स्टोरी नरेट करने के लिए, वहां पर क्या है कि सर मैं खुद ही बोल पड़ा कि अरे मैं खुद को नॉमिनेट कर रहा हूँ, मैं नरेट करूंगा। तो ऐसी ये जो छोटी छोटी गलतियां हैं, इन गलतियों को मैंने नोट डाउन किया हुआ था सारा। एक में तो सर ऐसा हुआ कि मैं जो है एक्शन बोल रहा हूँ, सीधे एक्शन से शुरू कर रहा हूँ, कैरेक्टर्स नहीं बोल पाया। ऐसे ऐसे छोटी छोटी जो ब्लंडर्स हो जाते हैं ना, तो क्योंकि स्क्रीनिंग में तो सर ये बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं, क्योंकि 15 में से 2-3 बच्चे ले रहे हैं, मैक्सिमम तो मैक्सिमम 5 बच्चे ले रहे हैं। तो वहां पर मुझे लगता था कि ये छोटी छोटी मिस्टेक्स भी अवॉइड करनी है, तो ये सब लिखी थी मैंने। तो जब मैं अगले SSB जा रहा होता था तो पुरानी सारी मिस्टेक्स को मैं नोट डाउन करता था कि कहाँ क्या किया, कहाँ क्या नहीं किया। उसके बाद अदर देन that sir एक और चीज है जो हमेशा अपने माइंड में रखनी है कि यार SSB का जो सिलेक्शन प्रोसीजर है ना, वो जल्दी नहीं होगा तो लेट से होगा, बट होगा। धीरे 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 क्वालिटीज एड ऑन होती रहेंगी, और वो जो है कि कंसिस्टेंसी बहुत इंपॉर्टेंट है सर, अगर प्रैक्टिस भी कर रहे हैं।
Introspection, Introspection, improvement.
हाँ, और सर दूसरा इंट्रोस्पेक्शन के साथ साथ कंसिस्टेंसी बहुत जरूरी है। मतलब ये चीज ना एक 1 FSB में जीटीओ थे, उन्होंने भी हमें बोला था लास्ट में जब जीटीओ साहब बोलते हैं ना, तो उन्होंने हमसे बोला कि यार SSB ना जनरली हम लोग क्या करते हैं, एग्जाम क्लियर हो जाता है फिर SSB की तैयारी स्टार्ट कर रहे होते हैं। तो उन्होंने बोला कि SSB is a part of life बन जाना चाहिए, कि अगर हम कुछ भी कर रहे हैं तो डेली डेली हम लोगों को ये चीजें पता होनी चाहिए कि यार स्क्रीनिंग में बोलना क्या है, कैसे बोलना है, ठीक है, टीएटी में क्या करना है, डब्ल्यूटी के में, वो सेकंड वाले पार्ट में मैं अभी बताऊंगा। तो जो है यहाँ पर मुझे ये लगता है कि जो डेली का पार्ट होगा ना, तब जाकर के काफी ज्यादा वो है। तो कंसिस्टेंसी बहुत मैटर करती है। जैसे मैं आपको बता रहा था कि मैं और मेरा दोस्त रोज डिस्कस कर रहे हैं, मतलब हमारी अपने घर वालों से उतनी बात नहीं हो रही थी जितनी हम ऑनलाइन गूगल मीट वगैरह पर कर रहे हैं। गूगल मीट वाले भी हमसे कहते होंगे कि <laughs> ये दिन भर आ जाते हैं बस। तो ये है कि <laughs> हाँ, तो सर ये है कि कंसिस्टेंसी बहुत मैटर करती है उस फेज में।
कितना फ्री में चेप हो गया यार।
और बाकी थोड़ा बहुत तो सर अपने आसपास के लोगों का साथ होता है, पेरेंट्स का सपोर्ट बहुत जरूरी हो जाता है कि सर लड़का बार बार जा रहा है, पहले दिन वापस आ जा रहा है, फिर जा रहा है, फिर आ जा रहा है। सर एक जो सबसे मुझे सबसे बड़ा जो दुख हुआ था जिस टाइम पर, वो था मेरा CDS अटेम्प्ट। तब मेरे ना 158 प्लस मार्क्स थे उसमें, CDS में।
My God.
<laughs> तो मैं इलाहाबाद गया और इलाहाबाद जाकर के मैं जो है स्क्रीन आउट हो गया। अब यहाँ पर गलती क्या थी सर, मेरा जो सबसे बड़ा ब्लंडर था वो था परसेप्शन का। तो वो मैं सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि परसेप्शन बहुत जरूरी हो जाता है अगर स्क्रीनिंग वाला पार्ट है। तो मैंने क्या किया सर, सबने ना उसे गन परसीव किया है, राइफल परसीव किया है सबने, तो सब इंसर्जेंसी मिलिट्री ऑपरेशन के ऊपर स्टोरी बना रहे हैं। सर मेरा परसेप्शन इतना वाहियात था कि मतलब मैंने वो परसीव किया है हल, खेती वाला हल जो होता है ना, वो परसीव किया है सर। <laughs> तो सब जो है इतनी बढ़िया स्टोरीज बना रहे हैं मिलिट्री इंसर्जेंसी और मिलिट्री ऑपरेशंस के ऊपर, और मैं सर एग्रीकल्चर के ऊपर स्टोरी बना रहा हूँ। तो जब मैं ग्रुप डिस्कशन में वो सेमी सर्कल में बैठा तो I was like कि भाई क्या बना दिया ये, क्या कौन सी स्टोरी बन गई है।
Odd one out.
और फिर वैसे भी एग्रीकल्चर तो प्री कंसीव्ड मानी ही जाती है, तो वहाँ <laughs> तो फिर मुझे लगा कि परसेप्शन बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर परसेप्शन ही गलत है ना तो सर हम ग्रुप के साथ मिक्स नहीं हो सकते। और एक और चीज जो है सर, एक जो होता है कि हम टीएटी में ना बहुत ज्यादा पर्सनलाइज जा रहे होते हैं, बट स्क्रीनिंग वाले में ना इतना पर्सनलाइजेशन नहीं चल पाता, क्योंकि हमें ना ग्रुप के साथ मिक्स होना है। तो हो सकता है कि जो चीज मैंने अपनी लाइफ में फेस की है या जो चीज मैंने अपनी लाइफ में देखी है, वो हो सकता है कि मेरे साथ के ग्रुप में जो लोग हैं उन्होंने ना देखी हो। तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि स्टोरी बहुत ही ऑड वन आउट चली गई है ना। तो स्टोरी ऐसी नॉर्मल सी बनाने का ट्राई करता था इसके बाद में कि भाई जो सबको रास आ जाए, मतलब इजीली डाइजेस्टेबल हो बाकी ग्रुप के लौंडों के लिए भी। मतलब मैं ऐसा ही कुछ अनोखा ना लिख दूं कि भाई उसके लिए फिर मैं जो है बढ़िया हो जाऊंगा।
तो एक मेरे मेरे ही एक जो है इलाहाबाद वाला ग्रुप था, तो उस वाले में एक स्टोरी मुझे ऐसा लगा सुन के कि कुछ और ही लिख दी। मतलब वो बंदा क्या कर रहा था कि उसने गोल्ड के ऊपर कुछ रिसर्च रिसर्च करी थी, और उसके बाद फिर वो 24 वगैरह वाले जो कैरेट का उनका जो है कुछ बना रहा था। तो यहाँ पर मुझे ऐसा लगा कि यार इतनी भी खतरनाक लेवल पर नहीं जाना, तो वो भी मैंने अपनी डायरी में नोट डाउन किया था कि कभी भी अपनी स्टोरी को इतना बड़े लेवल पर मत ले जाओ कि तुम एकदम रिसर्च साइंटिस्ट बन जाओ और पूरा ग्रुप तुम्हें मिक्स ना कर पाए अपनी तरफ। तो ये है।
Sometimes simple is beautiful.
Yes sir, simple is beautiful. Sir वो तो बहुत जरूरी है कि जितना ज्यादा सिंपल सिंपल रखोगे ना, सामने वाले के लिए भी अच्छा है, वो भी समझ जाएगा और ग्रुप वाले भी समझ जाएंगे। बाकी सर नेवर गिव अप वाला तो हमेशा है ही, वो एक पोस्टर लेकर के चिपका दो सामने कि बस गिव अप नहीं करना, एसएसबी है, कभी ना कभी तो हो ही जाएंगे रिकमेंड। तो <laughs> और ये लाइनें ना, ये मेरे दोस्त बोलते थे मेरे को कि अरे ठीक है कभी, मतलब सर ऐसा है कि आज मेरे से ज्यादा खुश मेरे दोस्त हैं पूरे, मतलब <laughs> मेरे दोस्तों को ना पूरा प्रोसेस रट गया है। अगर मैं कोई भी इवेंट पे जाता था ना तो मेरे से कहते थे कि चलो एक स्टोरी मिल गई है तुझे आज लिखने के लिए। <laughs> तो वहां पर एक बड़ा रोल प्ले करता है वो।
सही है यार। अच्छा, now you first attempt 10th SSB जो तेरी है जिसमें you have got recommended, वो कौन सी थी? Coast guard.
Yes sir, coast guard के लिए।
तो उसमें you were, that was your first SSB for coast guard.
नहीं सर, सेकंड, पहले वाले में तो स्क्रीन आउट हो गया था।
Okay, so now this time what was your reaction जब रिकमेंडेशन का उन्होंने बोला? Because naturally 10वां अटेम्प्ट है यार तेरा।
हाँ। <laughs> सर पहले ना कोस्ट गार्ड का जो सिलेक्शन प्रोसीजर है उसमें जो एसएसबी है वो दो फेज में होता है। एक तो पीएसबी हो जाता है, उसके बाद वो 1-1.5 महीने का आराम से टाइम देते हैं, फिर एफएसबी कराते हैं। मतलब जो स्टेज 1 है वो पहले करा देते हैं और फिर भगा देते हैं, फिर वो 1.5-2 महीने बाद बुलाते हैं स्टेज 2 के लिए। तो मेरा स्टेज 1 गया था कोलकाता। मैं दिल्ली से स्क्रीनिंग प्रोसेस के लिए कोलकाता गया, और सबसे बड़ा डर ये था कि सर इससे पहले मैं ना 4 बार स्क्रीन आउट हो चुका हूँ। <laughs> तो I was like कि
You went by train और बाय फ्लाइट?
Sir train train.
Okay, and कितने देर का सफर था वो?
<laughs> अरे सर 2 दिन लग जाते लगभग लगभग पूरे।
तो 2 दिन ट्रेन में बैठ के गया और वहां पे जाके screen off. But luckily you didn't have to face that.
sir वही यही सबसे बड़ा डर था। Sir ये सबसे बड़ा डर था मेरे लिए, मतलब ऐसा था कि मैंने ये सोचा अब आज मैं ट्रेन ले रहा हूँ और 2 दिन बाद मैं कोलकाता पहुंचूंगा, तो अगर मैं स्क्रीन आउट हो गया तो मैं आऊंगा कैसे अगले 2 दिन, क्योंकि पहले बाकी जर्नी में एक दिन होता है, ज्यादा से ज्यादा 1.5 दिन होता है, बट सर 2 दिन की जर्नी ना उस ट्रेन में, और जब स्क्रीन आउट हो क्या हो तो बड़ा दुख होता है उसमें। तो मैं वहां गया और जाकर के मैं स्क्रीन इन हो गया वहां पर भी। सर पर भी सेम चीज मैंने प्रोसेस लगाया था कि वही कैसे ग्रुप को जोड़ना है। मतलब उसमें तो ऐसा हुआ कि उसमें मुझे ऐसा लगा कि ये जो पूरे 9 अटेम्प्ट्स है ना सर, मैं इसमें बेशक स्क्रीन आउट हो रहा था, बट मैं कंटिन्यूअसली इंप्रूव कर रहा था खुद को, मैं चीजें लिख रहा था साथ में, उन चीजों को अपने उसमें जो है इन्वॉल्व कर रहा था। तो उस दिन मुझे ये रियलाइज हुआ कि जो जो चीजें मैंने लिखी वो बाकी लोग मिस्टेक कर रहे थे, और वो चीज मेरे माइंड में क्लिक हो रही थी कि भाई ये नहीं करना, ये तो इसकी वजह से तू वहां स्क्रीन आउट हुआ है, इसकी वजह से वाराणसी में स्क्रीन आउट हुआ है, ऐसे करके। तो वहां पर जीडी में भी ऐसा हुआ कि सबने बोला कॉमन ग्रुप स्टोरी नरेट करने के लिए, तो ऐसा था कि एक बंदे ने ना पूरे जीडी में पार्ट नहीं लिया था, तो उसको खुद एसएसआर ने पूछा कि तुम्हें कुछ बोलना है, तो सर उसने जीडी खत्म नहीं हुआ, उसने खुद ही बोल दिया कि I want to nominate chest number 16, तो मेरा नाम ले लिया उसने सीधे सीधे। तो I was like कि हाँ यहाँ कुछ इफेक्टिव स्क्रीनिंग हुआ है। सर उसके बाद ना ये लोग उसके बाद क्या होता है कि कोस्ट गार्ड में पीएसबी में मिलता है एक लेटर जिसमें लिखा जाता है रिकमेंडेड फॉर एसएसबी। तो वो रिकमेंडेड वर्ड जब मैंने पढ़ा ना तो I was like कि अरे ये तो बढ़िया हो गया, तो मैंने उसी की फोटो खींची बस, और फिर घर पे बताया कि मैं स्क्रीन इन हो गया। <laughs>
अच्छा, recommended for SSB, recommended from SSB नहीं।
नहीं, recommended for FSB, final selection board.
अच्छा FSB, okay okay okay, ठीक है, गॉट it.
हाँ। तो सर वहां पर जब मैंने वो रिकमेंडेड वर्ड पढ़ा ना, क्योंकि सर उसकी ना स्टैम्प लगती है बड़ी सी, रिकमेंडेड फॉर एफएसबी करके उसकी स्टैम्प लगती है। <laughs> तो मैं उसको पढ़ के बड़ा खुश हो गया। I was like कि अरे भाई साहब बस यही चाहिए और कुछ नहीं चाहिए। तो फिर मैंने घर पे बताया कि मैं स्क्रीन हो गया हूँ, तो घर वाले तो अलग खुश कि अब तो तुझे वहीं रहना है। मैंने कहा नहीं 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 वापस आ रहा हूँ। <laughs> तो उनको ऐसा लगा कि यार स्क्रीनिंग हो गया अब क्यों वापस आ रहा है। <laughs> तो सर ये था कि उस दिन तो सब खुश थे। फिर मेरा जो है जून में मैं स्क्रीनिंग हुआ था, और मेरा कोस्ट गार्ड का जो फाइनल सिलेक्शन था वो सितंबर में था, मतलब फेज 2 जो था। तो जून से लेकर के सितंबर तक का टाइम था मेरे पास, उसमें मैंने खूब प्रिपरेशन मारी। तो जब मैं वहां गया फिर 10th attempt था ही, तो मैं एक माइंड में ये लेकर के गया था कि यार 10वां अटेम्प्ट है, जब अब वो शीट भरनी होती है ना सर जिसमें अपने एसएसबी अटेम्प्ट लिखने होते हैं। <laughs> तो I was like कि अब ये 10 अटेम्प्ट के लिए तो एक और शीट मांगनी पड़ेगी।
तो भाई, तो you used to ask for another sheet.
<laughs> तो नहीं सर, उसके बाद ये हुआ कि जैसे ही मैं 10वें अटेम्प्ट में घुसा तो उन्होंने कॉलम 15 कर दिए, तो मुझे लगा चलो शर्म बच गई अब तो।
अच्छा।
<laughs>
ओ भाई, अमेजिंग। और what was your AIR in all the three, CDS, AFCAT and Post?
तो हाँ Sir, एक मिनट पहले मैं इसमें वो बता दूं कि क्या घर वालों का क्या रिएक्शन था। सर ये था कि जैसे ही मैं एसएसबी में रिकमेंड हुआ तो परफॉर्मेंस तो सब सही चल रही थी, सब लोग बोल रहे थे कि यार तू हो जाएगा हो जाएगा। ऐसे ही सेम ना मेरे साथ जो है देहरादून में हुआ था। देहरादून में भी सब मेरे को बोल रहे थे कि हो जाएगा हो जाएगा, और मैं वहां पर था चेस्ट नंबर 1। तो अब मुझे ये नहीं पता कि वो लोग वहां लाइट वाइट फिट कर रहे थे या फिर मेरा वेटिंग चल रहा था।
बट मैं ये सोच रहा था कि मेरा वेटिंग चल रहा होगा। तो सर बहुत देर तक वेट हुआ, तो उसके बाद मैं वहाँ कॉन्फ्रेंस आउट हो गया। तो यहाँ पर ना सब लोग कह रहे थे कि तेरा वेट होगा, ये होगा, वो होगा। तो यहाँ पर पूरे ग्रुप ने जब बताया तो उसके बाद फिर मेरा वेट हुआ। जब मैं अंदर घुसा तो फिर उन्होंने मेरे से पूछा कि कुछ सजेशंस हैं? मैंने कहा नहीं। तो कहते नहीं नहीं फिर भी सोच लो कुछ तो होंगे। मैं कहा नहीं। फिर बोला कि हम इंसिस्ट कर रहे हैं बताओ। तो मैंने उनसे कहा कि एक्चुअल में ना कोस्ट गार्ड में सर सिर्फ राइस राइस खाते हैं, मतलब सुबह शाम थोड़ा जो है रोटी कम मिलती है, क्योंकि वहां पर ना उन्होंने ह्यूमन रिसोर्स बाहर से हायर किया हुआ है, तो थोड़ा बहुत है वहां पर। तो मैंने उनको ये बोला कि सर रोटी भी ऐड हो सकती है। तो मेरे से पूछते कि तुम्हारा तो ढाबा है तो तुम्हें तो आती होगी, तुम इनसे ज्यादा अच्छा खाना बना लेते हो। तो ये सब बात चल रही थी नॉर्मल नॉर्मल। फिर जब रिजल्ट आया तो उन्होंने बोला कि चेस्ट नंबर 20 जो मेरा था, सर मैं खड़ा उठा तो मैंने पहले तो मुझे ये समझ में नहीं आया कि क्या चल रहा है। <laughs> फिर जैसे ही उन्होंने चेस्ट नंबर 20 बोला और बच्चे ताली वाली बजाने लगे, तो मेरे माइंड में ना सर वो सारे अटेम्प्ट्स आ गए जो स्क्रीन आउट थे साथ के साथ, वो वन बाय वन ऐसे फ्लैश करने लगे कि भाई यहाँ से भी वहां से भी। और उससे भी बड़ी बात सर ना, ये मेरे घर के पास ही था, मतलब मैं मयूर विहार रहता हूँ तो 62 में होता है फाइनल सिलेक्शन बोर्ड का ऑफिस जो है।
अच्छा।
<laughs> तो बस मैं उछल के घर पहुंच गया, ऐसा था। तो मैंने घर वालों को बताया कि मैं रिकमेंड हो गया। घर वालों को ऐसा लगता था कि रिकमेंड हो गया मतलब सिलेक्शन हो गया, सब कुछ खत्म।
हाँ
<laughs> हाँ, अब तो बस लड़का कल से वर्दी पहन के चला जाएगा।
हाँ।
<laughs> ऐसा लग रहा था घर वालों को। तो मैंने बताया कि हो गया मैं। उसके बाद जब मैंने अपने दोस्तों को बताया, मेरा एक दोस्त अजय, मैंने उसको बताया कि मैं हो गया। सर मुझे ऐसा लगता है कि जितना खुश मैं हुआ उतना ही खुश वो भी हुआ होगा, है ना। और जो मेरा जिसके साथ मैं प्रैक्टिस कर रहा था, भानु, जो अभी ऑलरेडी आईएमए में है, तो हम दोनों ना 2021 से साथ साथ प्रैक्टिस कर रहे थे। सर देखो, एक तो भगवान का आशीर्वाद कह सकते हैं कि वो आईएमए के लिए रिकमेंड हुआ 27 तारीख को, और मैं रिकमेंड हुआ कोस्ट गार्ड के लिए 30 तारीख को। तो हम दोनों ना सेम टाइम पर रिकमेंड हुए। <laughs> हमारा तो पहला रिकमेंडेशन बिल्कुल सेम टाइम पर आया। तो मैं उसको बता ही नहीं पाया क्योंकि उसके मेडिकल्स चल रहे थे। फिर उसको ऐसे ही पता चला, फिर कॉल हुआ, तो सब बड़े खुश थे उस टाइम पर। तो
और तेरे एआईआर क्या आया तीनों?
सर और मेरा जो एयरफोर्स का एआईआर है वो एआईआर 20 था, और जो CDS आईएमए का है वो एआईआर 101। और सर कोस्ट गार्ड का जो एआईआर था उसमें मैं वेटिंग 1 पर आया था, मतलब वेटिंग लिस्ट जो होती है उसमें 1 पर था। मतलब वैसे वेटिंग 10 होता है स्टार्टिंग में, फिर वो सर जो मेडिकल आउट वगैरह सब चले जाते हैं, तो उसमें मैं वेटिंग 1 पे था, मतलब उसके बाद मेरा।
तो मतलब तीनों में मेरिट तो हो ही जाता तू।
हाँ ये था।
तीनों में ग्रेट। और फिर उसके बाद अब दिल में खुशी और इतना सारा एक्साइटमेंट होगा तेरे घर वालों में, तेरे में, and then you go for your 11th SSB, that is CDS।
Yes sir.
अब मन में AFCAT.
No sir, that was AFCAT.
और मन में तेरे को अभी भी आर्मी में ही जाना है,
Yes sir.
है ना, लेकिन अब कोस्ट गार्ड AFCAT के SSB है तो मत्था तो टेकना ही है तेरे को वहां पे। तो अभी AFCAT में you get recommended, वहां पे कुछ अलग हुआ which you would like to share?
हाँ बिल्कुल सर। Yes sir, sir बिल्कुल। सर ये था कि AFCAT के SSB जा रहा था। अब मैंने ना आज तक अपनी लाइफ में हमेशा देखा था पूरे 10 अटेम्प्ट्स में कि जो रिकमेंडेड होते हैं ना उनको अलग से बोलते हैं कि who are previously recommended, फिर वो हाथ खड़े करते हैं पूरे स्क्रीन जो डे 1 होता है उसकी भीड़ में वो लोग हाथ खड़े करते हैं, फिर उनको ऐसे बोलते हैं कि अच्छा ये चेस्ट नंबर प्रीवियसली रिकमेंडेड है। तो मैं वहां पर खड़ा हुआ तो मुझे पहले तो ये देख करके लगा कि अरे वाह बढ़िया हो गया। फिर उसके बाद सर जैसे ही आगे का प्रोसेस हुआ तो मुझे ये लगा कि जो चीज कोस्ट गार्ड के लिए करनी थी ना, कोस्ट गार्ड में भले ही मैं रिकमेंड हुआ लेकिन वहां पर भी वो जो डायरी मेंशन करने वाला पार्ट था वो नहीं छूटा, क्योंकि मुझे पता था कि मेरा कोस्ट गार्ड का इंटरव्यू उतना बढ़िया नहीं गया जितना बढ़िया जाना चाहिए था। तो वो चीज मैंने लिखी पूरा इंटरव्यू अपने डायरी में कि क्या क्या चीजें मैं एड ऑन कर सकता था, क्या क्या वो एग्जाम्पल्स है जो मुझे बताने चाहिए जो मैं नहीं बता पा रहा था या फिर जिनको मैं ऐसे ही साइड कर दिया था मैंने। तो वो चीजें मैंने इंटरव्यू में बताई। तो इंटरव्यू स्टार्ट हुआ सर, इंटरव्यू में उन्होंने पूछा कि what was the best part of the day. तो अब I was like कि अच्छा सर, तो मैंने कहा कि सर बेस्ट पार्ट कुछ नहीं था, अभी तो सुबह ही हुई है। तो <laughs> मेरा इंटरव्यू अर्ली मॉर्निंग था 11 बजे। तो मैंने कहा सर सुबह जैसे ही मैं खड़ा उठा तो उठने के बाद मैंने बस जस्ट अपने आप को इंट्रोस्पेक्ट किया। और सबसे बड़ी बात ये थी कि सर मैं यहीं से स्क्रीन आउट भी हुआ, यहीं से कॉन्फ्रेंस आउट भी हुआ, तो I am hoping for the third one. <laughs> तो वो ऐसे लग गए। तो यहाँ पर मैंने ना एक वो कहते हैं ना कि सर इंटरव्यू में अपने हिसाब से चलाने वाला जो पार्ट होता है, यहाँ पर मैंने थोड़ा सा उन्हें हिंट दिया कि मैंने सर ये जो पूरे 10 अटेम्प्ट्स हैं इनमें मैंने काफी कुछ इंप्रूव किया है अपने अंदर, तो I want to portray all the improvements that I have done so far. तो वो चीज मैंने उनको बताई। तो जैसे ही मैंने बोला कि मैंने अपने आप को काफी इंप्रूव किया, तो उन्होंने मेरे से अगला क्वेश्चन यही पूछा सीधे कि कैसे इंप्रूव किया, क्या क्या इंप्रूव किया, और मैं उसके लिए बिल्कुल प्रिपेयर्ड था। तो वो चीज मैंने बताई उन्हें। और एयरफोर्स का इंटरव्यू ना सर बिल्कुल 22 से 25 मिनट के रेंज में खत्म हो गया मेरा। मतलब ऐसा था कि वहां पर उस इंटरव्यू में मुझे इतना रिलीव इसलिए लगा क्योंकि मैं सर एक ब्लैंक CIQ नाम का मेरा एक डॉक्यूमेंट है जो मेरे को एक दोस्त ने रेफर किया था। तो उसमें क्या लिखा हुआ है, उसमें मैंने सारे दोस्तों से रिलेटेड एग्जाम्पल्स लिखे हुए हैं। मतलब मेरी एक अपनी डायरी जो मैं बता रहा हूँ उसमें मैंने सारे दोस्तों के एक एक पेज है, पेज एक पहले 4 पेज एक दोस्त के लिए, फिर 4 पेज एक दोस्त के लिए। तो मैं उसमें सारे के सारे किस्से लिखता हूँ कि भाई अच्छा इसकी हेल्प करी तब करी, इसने मेरी हेल्प करी तब करी, ऐसे। तो उन्होंने वो फ्रेंड वाला एंगल पूछ रहे थे, तो फ्रेंड वाले एंगल पर वो पूछते हैं कि टेल मी 5 इंस्टेंसेस जब तुमने अपने दोस्त की हेल्प करी हो ये वो। तो उस वाले इंटरव्यू में मैं काफी बात कर रहा था मेरे वो IMA वाला जो दोस्त है भानु उसके बारे में। तो मैं ऐसे बोल रहा था कि सर मैंने ये किया, उसने ये किया।
बट फिर उसने मेरे को टोका, कहते कि no I will now you not talk about Bhanu, tell me some other. तो मैंने ना 7 टोटल फ्रेंड्स के नाम बताए थे, फिर मैंने सबसे रिलेटेड 2-2 3-3 एग्जाम्पल बताना शुरू कर दिया। मतलब मैं ना 12 एग्जाम्पल्स बता चुका था। फिर जाकर के वो मेरे को कहते okay okay I understood, that is enough. उसके बाद सर मेरा फ्रेंड्स का एक क्वेश्चन नहीं पूछा मेरे से। <laughs> तो उसके बाद फिर वो <laughs> उसके बाद वो घुसे इस पर कि भाई क्यों एयरफोर्स क्यों ज्वाइन करना है।
अमेजिंग यार।
सर यहाँ पर मैं एक चीज बोलना चाहूंगा कि एयरफोर्स या चाहे किसी भी इंटरव्यू के लिए जाए ना सर, तो उसके बारे में बहुत जरूरी नॉलेज चाहिए। मतलब एक ना वो पर्सनल मोस्टली जो हम आंसर्स बोल रहे होते हैं वो यही बोलते हैं एडवेंचरस, चैलेंजिंग, ये वो। बट सर मुझे लगता है कि ना जितना ज्यादा एक रीजन तो पक्का होता है जिसका पर्सनलाइज्ड होता है। अब ऑनेस्टली स्पीकिंग तो मेरे को ना एयरफोर्स की तरफ मेरा इतना ज्यादा पर्सनलाइज्ड रीजन नहीं था। तो जाने से 2-3 दिन पहले मैं और मेरे दोस्त ऐसे डिस्कस करते कि क्या बोला जाए। तो वहां पर मैंने उनको बोला कि सर एक्चुअल में ना अब फ्लाइंग के लिए तरफ तो सभी इंक्लिनेशन होते हैं, इंक्लाइन सभी होते हैं कि हाँ मैं भी एक दिन ऊपर उड़ाऊं। तो मैंने यही बोला कि सर मैं ना फ्लाइंग की तरफ तो इंक्लाइन था ही, लेकिन आईसाइट प्रॉब्लम है तो फ्लाइंग नहीं हो सकती। तो मुझे पता है कि फ्लाइंग फाइटर पायलट की क्लोज विसिनिटी में है फाइटर कंट्रोलर। तो मैंने उनको बोला कि सर फाइटर कंट्रोलर बन के मैं अपने ये जो अपना जो मेन गोल था कि मुझे फ्लाइंग की तरफ इंक्लाइंड हूँ, फ्लाइंग वाला जो पार्ट था वो भी पूरा हो सकता है, और मैं फाइटर पायलट की क्लोज विसिनिटी में रहूंगा तो मैं वो चीजें भी फुलफिल कर पाऊंगा। तो वहां पर मेरे को तगड़ा ग्रिल किया फाइटर कंट्रोलर के रोल के ऊपर। सर मतलब उन्होंने मेरे से क्या नहीं पूछा। तो यहाँ पर एक ना यूट्यूब पर वीडियोस पड़ी हुई है जिसमें खुद फाइटर कंट्रोलर्स के इंटरव्यूज हैं। तो वो मैंने एक इंटरव्यू देखा था, तो उन्होंने बताया कि कैसे कैसे होता है। तो मेरा आंसर ऐसे स्टार्ट होता है, sir as a fighter controller we are the 360 degree eye of the fighter pilot. तो जैसे ही मैंने बोला ना वी, और मैं थोड़ा सा पॉज लिया तो वो हंसने लग गए। <laughs> तो फिर उन्होंने मेरे से काफी ग्रिल किया कि भाई क्या इंटरसेप्टिंग कैसे करते हैं, एवैक सिस्टम क्या है, इंडिजिनियस रडार्स क्या है, ये सब चीजें काफी पूछी। और यहाँ पर मुझे रियलाइज हुआ कि हाँ अगर उस चीज की नॉलेज है जो चीज बोलनी है तो फिर इंटरव्यू काफी आसान लगने लगता है। लास्ट में फिर एक क्वेश्चन वो फंसना ही था कि क्यों कोस्ट गार्ड ज्वाइन करनी है या एयरफोर्स। तो वहां पर सर मैं सीधे सीधे बोल गया कि मुझे कोस्ट गार्ड नहीं ज्वाइन करनी। तो कहते what is your course of action for next 6 month, क्योंकि कोस्ट गार्ड की ज्वाइनिंग ना जनवरी में होनी थी और AFCAT की ज्वाइनिंग तो जुलाई में होनी है अभी। तो फिर मेरे से कहते कि अब 6 महीने क्या करोगे? मैंने कहा सर कुछ नहीं, इंट्रोस्पेक्ट करूंगा। कहते अब क्यों इंट्रोस्पेक्ट करना है? मैंने कहा सर कुछ इंप्रूवमेंट्स तो और भी हो सकती है ना, वो इंप्रूव कर लूंगा अकेडमी जाने से पहले। कह रहे कि अच्छा तो मतलब Airforce Academy तुम पक्का जा रहे हो? मैंने कहा सर वो तो अब रिजल्ट के ऊपर है। <laughs> तो कहते सपोज नहीं जा रहे। तो मैंने कहा सर ओके, तो अगर नहीं जा रहा हूँ तो फिर तो ऐसा हो सकता है कि मोस्ट प्रोबेबली रिटर्न में मार्क्स कम हो। तो मैं वहां पर भी ये कबूल नहीं कर रहा था कि मेरे को कॉन्फ्रेंस आउट कर देंगे। <laughs> मैं कहा सर अगर रिटर्न में मार्क्स कम होंगे तो मैं क्या करूंगा कि अगली बारी में और दबा के पढ़ूंगा और इस बार से भी डबल मार्क्स लेकर के आऊंगा। तो ना उन्होंने मेरे से सीधे पूछा कि what is your score. तो मेरा स्कोर था 203। <laughs> तो कहते कि what is the double of it.
<laughs> मैंने कहा ये तो 300 का तो पेपर होता है, 406 कैसे लाऊंगा। तो सर ये 2-3 चीजें हुई लास्ट में। फिर लास्ट में मैंने उनको ये बोला कि सर मैं एयरफोर्स ही ज्वाइन करूंगा, जुलाई में बेशक ज्वाइन करूं, अगर इसमें नहीं हो पाया तो नेक्स्ट वाले अटेम्प्ट में ज्वाइन करूंगा। तो वो एक पार्ट था।
अच्छा, you get recommended फिर AFCAT में, मतलब you are like कि हाँ ठीक है मैं तो ऑलरेडी रिकमेंडेड हूँ यार, तब भी उतनी ही खुशी थी फिर मैं।
नहीं नहीं सर, AFCAT वाला तो और खतरनाक है सर। AFCAT में क्या है ना, 1 FSB Dehradun में जो ऑडिटोरियम है उसमें क्या है कि ऑडिटोरियम के सामने एक स्टेज है, स्टेज के सामने ना ऐसे जालियां लगाई होती है, वो छोटी छोटी सी है। और अब होता क्या है कि जो रिकमेंड होता है उसको ऐसे चढ़ के ऊपर आना होता है। तो सर कॉन्फ्रेंस खत्म हो गई थी 11:30 11:45 बजे तक, और रिजल्ट अनाउंस हो रहा 3:30 बजे तक। तो हमें लगा कि बहुत सारे बच्चे रिकमेंड हो गए होंगे, क्योंकि ऑलरेडी सर हमारे बैच में ना 11-12 बच्चे थे जो प्रीवियसली रिकमेंडेड थे। तो I was like कि यार बहुत सारे बच्चे रिकमेंड हुए होंगे। तो और उससे भी बड़ी बात सर, कॉन्फ्रेंस में क्या हुआ, मैं बाहर बैठा और जैसे ही मैं बैठा ही था उतने में घंटी बज गई, मैं अंदर चला गया। <laughs> तो कहते हैं how was the food, मैंने कहा sir good. How was the stay, मैंने कहा सर गुड। कह रहे एनी सजेशन, मैंने कहा सर नो सर। कहते thank you so much. तो जब मैं बाहर आया ना तो मुझे लगा चलो अब टिकट बुक कर लेनी चाहिए वापस की, क्योंकि होने वाले तो है नहीं। <laughs> क्योंकि इससे पहले मैंने जितने भी लोगों से सुना था, मैंने ये सुना था कि एयरफोर्स में जनरली वो वेट कराते हैं, तो ऐसा मुझे लगता था। तो ये वाला भ्रम टूट गया, मुझे लगा कि चलो मैं तो कॉन्फ्रेंस आउट हो रहा हूँ क्योंकि भगा दिया मुझे तो। तो इसीलिए मेरे वो जो 12 बजे से लेकर के 3:30 बजे तक का टाइम था ना सर, वो काफी डिफिकल्ट था। मतलब मैं ऐसे कभी इधर बढ़ रहा हूँ कभी उधर बढ़ रहा हूँ। तो उसके बाद वो आए, कहते okay so gentleman lot of recommendations today. तो <laughs> जो उन्होंने बोला लॉट ऑफ, तो मैं समझ गया कि अच्छा बहुत सारे होंगे। तो <laughs> सर उन्होंने फिर क्या किया, बोले chest number 15 and chest number 30। <laughs> दो थे और हम दो जस्ट ऊपर चढ़े, और जैसे ही मैं स्टेज पे पहुंचा तो सब लोग मेरे जो ग्रुप वाले थे सब लोग ताली वाली बजा रहे थे। फिर उस स्टेज पे जाकर के मुझे ऐसा लगा ना कि यार ये है वो रियल स्टेज जो हम रिकमेंडेशन वगैरह की बात करते हैं। क्योंकि कोस्ट गार्ड में क्या था कि हम लोगों को रिकमेंड होने के बाद सीधे पीछे खड़े कर दिया था। तो जैसे ही वहां पर मैं स्टेज में घुसा तो सब लोग ताली बजा रहे हैं, तो मुझे फिर वहां पर भी रोना तो आ ही गया था कि यार चलो यहीं से स्क्रीन आउट हुआ था <laughs> और यहीं पर पीपीटी की स्टोरी बैठ के लिखी है। बट ये था कि ऊपर से व्यू मुझे अभी तक नहीं पता चला था।
अच्छा, कितने सालों की जर्नी थी ये दीपक?
हाँ सर, ये जो जर्नी थी स्टार्टिंग हुआ था 2018 में जब 12th पास हुए, तो पहला SSB आया था सितंबर में, और उसके बाद से फिर अभी जो है 2022 में दिसंबर में जो है AFCAT हुआ, और 2023 की फैब में जो है CDSI में हुआ था। तो ओवरऑल 5 साल लग गए, पूरा एक पंचवर्षीय योजना बना दी।
Amazing यार, amazing। फिर उसके बाद जब तू CDS के लिए गया वहां पे, तो अब ये तेरा एक्चुअल सीडीएस वाला SSB होगा मन में, क्योंकि because IMA तो जाना ही है, ठीक है, कोस्ट गार्ड और AFCAT का इतना मन नहीं है, मन तो IMA का है।
Yes sir.
सो इस SSB में क्या अलग हुआ and how was that recommendation moment?
Sir इस SSB में रिकमेंडेशन से पहले स्क्रीनिंग मूवमेंट था। मतलब सर उन्होंने ना रैंडम ऑर्डर में जो है चेस्ट नंबर्स बताए स्क्रीनिंग के। तो अब मेरे से तो आगे भाग चुके थे वो, तो मुझे लगा चलो यहाँ पर भी स्क्रीन आउट हो गया मैं। तो सर उन्होंने जैसे ही मेरा चेस्ट नंबर बोला, इससे पहले के जितने भी मेरे आर्मी के अटेम्प्ट थे मैं उनमें सर स्क्रीनिंग नहीं हुआ। तो आर्मी के लिए ये मेरी कहने के लिए कह सकता हूँ कि ये मेरी पहली स्क्रीनिंग थी। अटेम्प्ट बेशक आर्मी का ये चौथा था, बट मैं पांचवा था, बट मेरी ये आर्मी के लिए स्क्रीनिंग पहली थी। तो जैसे ही उन्होंने मेरा नाम बोला, मैंने उन्हें अपनी डिटेल्स भी उल्टी उल्टी बता दी। मतलब मैं उन्हें, मेरे से पूछा डेट ऑफ बर्थ, मैं बता रहा हूँ 2009 नवंबर। <laughs> तो कहते हैं what is the format. <laughs> तो सर वो बताया। फिर जैसे ही मुझे साइड खड़े किया, मैं अपना लगेज उठा के जैसी साइड गया ना सर, मैं स्क्रीनिंग में रोया हूँ। मतलब आर्मी के SSB की स्क्रीनिंग में मैं रोया हूँ। और मैंने जब घर पे फोन किया ना कि मैं स्क्रीनिंग हो गया हूँ, तो मेरी मम्मी कहती अरे अभी तो 5 दिन बचे हैं, अभी क्यों रो रहे हैं। <laughs> तो सर वो वाला पार्ट मुझे ऐसा लगा कि स्क्रीनिंग में मैं बहुत खुश हो गया कि चलो आर्मी में स्क्रीनिंग तो हो ही गया हूँ, इसके बाद का तो मैं संभाल लूंगा आगे। उसके बाद तो सर वही था कि <clears throat> army के इंटरव्यू में एक अच्छी चीज हुई थी, ये था कि यहाँ पर मैं बोलूंगा कि प्रेजेंस ऑफ माइंड बहुत जरूरी हो जाता है वहाँ पे। सर मैं ना वेटिंग पीरियड में बैठा हुआ था बाहर, और जैसे ही मैं वेटिंग एरिया में बाहर बैठा हुआ था तो काफी लंबा वेट था, इंटरव्यू शुरू होने में बहुत टाइम लगा, मतलब 30-45 मिनट्स लग गए थे। तो मैं बाहर बैठा हुआ और उस वेटिंग एरिया में ना सर एक बुक रखी थी IMA का पासिंग आउट परेड पिछले वाले टर्म का। तो उस बुक को मैंने खोल करके जस्ट सब देख रहा था कि क्या होता है क्या नहीं होता है। तो जैसे ही मैं अंदर घुसा तो उन्होंने खुद ही बोल दिया कि बहुत टाइम से तुम वेट कर रहे थे, या waiting was so long, so क्या कर रहे थे तुम बाहर। तो सर पहला आंसर मेरा यही था कि सर मैं जो है बाहर IMA की POP की बुक रखी हुई है वो पढ़ रहा था। तो सर उन्होंने सीधे मेरे से पूछा कि अच्छा what is IMA। तो मैंने बताया ये है सर मेरी तो ड्रीम अकेडमी है, मुझे तो पता ही होगा। तो सर यहाँ पर क्या था कि मैंने उन्हें सिर्फ और सिर्फ IMA की वो बाहर की जो नॉलेज होती है वो नहीं बताई। जो मेरा दोस्त IMA में है भानु सर, वो ना मेरे को कॉल करता था वहां पर जितना टाइम मिल जाता था, तो उसमें जब वो कॉल करके मुझे बता रहा था कि भाई आज क्रॉस कंट्री हुई है, ये रगड़ा मिल रहा है, ये हो रहा है, तो मैं उन्हें बता रहा हूँ कि सर क्रॉस कंट्री होती है सर, ये होता है वो होता है, उनको जो है इधर। <laughs> तो वो कहते हैं कि how do you know so much about IMA। <laughs> तो वहां पर मैंने उनको बताया कि सर मेरा दोस्त है तो वो बताता रहता है ये वो।
तो इंटरव्यू स्टार्ट बड़ा अच्छा हुआ। यहाँ पर मुझे लगा कि स्टार्टिंग बहुत अच्छी हो गई, क्योंकि वहां पर मेरा जो वो willing to join the forces वाला पार्ट है ना, वो दिख गया। तो जैसे ही वो हुआ, फिर उसके बाद इंटरव्यू बहुत आसान हुआ, मतलब सर 20-22 मिनट में वहां भी खत्म हो गया था इंटरव्यू, और ऐसा कुछ फंसा नहीं मैं। और जीके के लिए कुछ क्वेश्चन पूछा था उन्होंने मेरे से, एक क्वेश्चन जिसमें उसने उन्होंने मेरे से पूछ लिया मिडिल ईस्ट कंट्रीज बताओ, मैंने 2-3 कंट्रीज बताई। तो उसके बाद सर मैं कहता कि सर, और मैं जब उन्हें बता रहा हूँ तो मैं ऐसे बता रहा हूँ फिर रुक रहा हूँ, तो मेरे से पूछ रहे कि तुम मेरे से पूछ रहे हो या बता रहे हो। <laughs> मैं कहा सर नहीं नहीं, मैं आपको बता रही हूँ। तो उसके बाद फिर लास्ट में जब वो पूछते हैं एनी सजेशन, वो any question you want to ask, तो सर वहां पर बड़ा अच्छा सीन हुआ। वो कहते हैं कि any question want to ask, मैंने कहा नो सर। कहते नहीं नहीं मुझे दिख रहा है तेरी शक्ल में, पूछ। तो सर मैं उनसे क्या पूछता हूँ कि सर आपका कोई कॉम्बैट एक्सपीरियंस है? तो वो कहते कि सर मतलब वहां पर मुझे ऐसा लगा ना कि कहीं इस चक्कर में मैं कॉन्फ्रेंस आउट ना हो रहा हूँ, क्योंकि सर वो ना बहुत भावुक हो गए। कहते यार क्या बताऊं मैं तुझे, मतलब पूरा हिंदी स्टार्ट हो गया। कहते क्या बताऊं मैं तुझे, कहते इधर इंडो चाइना चल रहा है तो मुझे वेस्ट में फेंका हुआ था, उधर इंडो पाक चल रहा है तो मैं ईस्ट में हूँ अरुणाचल वगैरह में, तो क्या बताता मैं तुझे, क्या बताऊं मैं तुझे, बताऊं ऐसा कोई कॉम्बैट एक्सपीरियंस तो ऐसा नहीं रहा। <laughs> तो उन्होंने ऐसे बोला, और फिर मैं ना उन्हीं को कंसोल कर रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ it's okay sir, other than that army is very adventurous life. कह रहा हाँ ये तो सही कह रहा है। <laughs> तो लास्ट में सर ऐसी सिचुएशन हो गई थी। तो बाद में मुझे पता चला कॉन्फ्रेंस के दिन वो सिग्नल्स के थे। तो सर मुझे ऐसा लगा जब मैं बाहर निकल रहा था ना, तो मुझे लगा पूरे इंटरव्यू में एक ब्लंडर तो यही है कि लास्ट में मैं उन्हीं को जो है भावुक करके आ गया हूँ। <laughs> सर इसके अलावा, हाँ सर इसके अलावा साइक में मुझे लगता है कि मेरे को पता था कि साइक में मेरा जो है, मेरे को वो लोग उस पर चेक करेंगे कि स्ट्रेस हैंडलिंग पावर है या नहीं, क्योंकि साइकोलॉजी में ना सर मेरा एक WAT छूट गया था।
फिर रिकमेंडेशन हो गए।
छूट इन the sense कि मैं कर रहा हूँ 15th word और वहां 16th आके जा चुका है और मैं 17th लिख रहा हूँ, तो 16 पूरा ब्लैंक हो गया। मैं इधर उधर देखा किसी से तो मिल जाए कोई वर्ड, पता ही चल जाए क्या है, लेकिन कुछ नहीं मिला। तो वहां पर मुझे पता चल गया था कि स्ट्रेस वाला पंगा होगा, क्योंकि WAT में कटिंग वटिंग थी, ठीक है। तो जैसे ही ये हुआ तो फिर कॉन्फ्रेंस में मैं इस चीज के लिए प्रिपेयर्ड था कि मेरे को वो स्ट्रेस तो पक्का होगा, तो स्ट्रेस चेक करेंगे वो पक्का। तो जैसे ही मैं अंदर घुसा उन्होंने मेरे से पूछा कि ओके सो ग्रेजुएशन कब की। फिर वहां पर वो मेरे से कहते कि अच्छा जॉब क्यों नहीं की, 2021 की ग्रेजुएशन है, 2023 चल रहा है, जॉब क्यों नहीं की अभी तक। तो मैं कहता कि सर कोचिंग करा पढ़ा रहा हूँ, तो मैं 8 घंटे जॉब में दूंगा, 4 घंटे कोचिंग पढ़ा रहा हूँ सर, कमाऊंगा मैं उतना सेम ही। तो वो कहता है सर मतलब वहां पर ना मुझे ऐसा लगा कि वो सबसे तगड़ा मूवमेंट था जो एडिशनल आईओ जो कॉन्फ्रेंस चल रही थी सर, वो ना इतना आगे आ गया। कहता what is the part, कहते हैं कि what is the part of the day, 8 hours is the work is what part of the day. तो अब मैं कहता सर 66.66, कह रहा सो मैं कहा 33.33। तो कहता सो तुम्हारे पास कितना टाइम बच गया? मैं कहा सर 66.66। तो कहता उसमें तो तुम सब कर सकते हो, you can handle your shop, you can handle your coaching, you can handle your, तो मतलब उन्होंने उस 66.66 में ना मेरे से सब करवा दिया। तो मैं कहता कि sir I admit the fact कर सकता था मैं, बट नहीं कर पाया एट that time, ये सारी प्रॉब्लम थी। तो सर उसके बाद फिर वो कहते हैं कि अच्छा अब बैकअप ऑप्शन क्या है? तो मैंने कहा सर AFCAT की SSB clear हो रखी है तो वो ज्वाइन कर लूंगा, यहाँ नहीं होता। तो कहते हैं कि चलो AFCAT में भी कुछ नहीं होगा, मेरिट आउट हो जाओगे वहां। तो मैं उन्हें डिफेंड कर रहा था कि सर स्कोर अच्छा है। कह रहा मैंने क्या कहा, मेरिट आउट हो जाओगे कहा ना? मैंने कहा ओके सर हो जाऊंगा। <laughs> तो फिर कहते अब क्या करोगे? मैं कहा सर फिर दोबारा पढ़ना शुरू करूंगा, AFCAT दोबारा से CDS आएगा उसके लिए तैयार करूंगा। तो फिर कहते हैं कि अब तुम्हारे पास कोई डिफेंस का अटेम्प्ट ही नहीं है, क्या करोगे? फिर मुझे याद आया कि मैंने उनसे बोला था कि मास्टर्स करनी है मुझे, क्योंकि उन्होंने मेरे से पूछा था कि मास्टर्स क्यों नहीं करी। तो मैंने ये बोला था कि डिफेंस की तैयारी कर रहा हूँ तो मास्टर्स थोड़ा ब्रेक दे करके करूंगा। फिर मुझे ध्यान आया कि मास्टर्स करनी है, तो सर वही प्रेजेंस ऑफ माइंड वाला पंगा हुआ। तो मैंने जैसे ही बोला कि मास्टर्स, तो मुझे ध्यान आया कि जुलाई में तो अपना CUET होता है पीजी के लिए। तो मैंने कहा सर जुलाई में CUET होगा पीजी के लिए, मास्टर्स इन इकोनॉमिक्स डालूंगा और मास्टर्स करनी है। तो फिर मेरे से पूछता कि which is the best college for in masters in economics. तो मैंने कहा सर मैं बता रहा सर नॉर्थ कैंपस में से कोई से भी कॉलेज में शुरू कर लूंगा। तो कहते कोई सा भी क्या होता है। <laughs> फिर मैंने ऐसे नाम लिए। फिर मुझे ध्यान आया सर कि मास्टर्स के लिए और इकोनॉमिक्स के लिए सबसे बेस्ट कॉलेज तो DSE है, दिल्ली स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स। तो मैं वो कैसे भूल सकता हूँ। तो फिर वो कहते कि एनी अदर कॉलेज। मैंने कहा सर DSE भी होता है। तो कहता तुमने उसका नाम तो लिया ही नहीं। मैं कहा सर आपने पूछा नहीं, आपने दिल्ली यूनिवर्सिटी बोला था, DSE तो अलग हो जाता है। <laughs> तो वो हंसने लग गए। <laughs> तो सर ये हुआ। फिर IMA का रिकमेंडेशन तो सर ये था कि मेरा चेस्ट नंबर 12 था, तो मेरे से आर्यन जो पिछले सेशन में ही आर्यन पासी जो है, तो सर वो रिकमेंड हुआ, उसके बाद मेरा आया। तो I was like कि अरे ये तो बढ़िया हो गया। तो जैसे ही ये हुआ फिर से आंसू बराबर आए सर, फिर भी रोना पूरा आया। फिर मुझे ऐसा लगा कि चलो आर्मी जो था जितना सब कुछ चल रहा था अब फाइनली इस ड्रीम तक आ गए। फिर जैसे मैंने घर पे बताया कि मैं रिकमेंड हो गया, सर घर पे ना मेरा जो छोटा वाला भाई है उसको कोई प्रॉब्लम ही नहीं है सर, वो मतलब एकदम चिल, कहता कि अरे ठीक है, मतलब उसका रिएक्शन ये था। मैंने बोला कि भाई रिकमेंड हो गया, कहता अरे वाह बढ़िया ठीक है चला जा, ये था सर उसका रिएक्शन। बट मेरी मम्मी जानती थी कि मेरा आर्मी की तरफ इंक्लिनेशन कितना है, तो मम्मी बड़ी खुश हुई। फिर ऐसे ही दोस्तों दोस्तों को बताया तो सब खुश हुए। बट ये था कि यहाँ आने तक ना दोस्तों की भी एक्साइटमेंट का वो हो गया था कि अरे ठीक है <laughs> ठीक है, ये तो बार बार अब जा ही रहे हैं। बट दोस्त फिर यही कहने लगे कि ये ठीक है फोड़ दिया होगा फिर से, आजा आजा वापस आजा।
Deepak, you are someone who has seen lot of failure in this journey, ठीक है, तो what is your message to the guy out there जो मेहनत कर रहा है लेकिन उसका हो नहीं रहा है, कहीं ना कहीं वो फंस रहा है?
Yes sir. Sir message में सर कुछ चीजें हैं, जैसे सर मैंने कहा consistency, sir throughout the time ना कंसिस्टेंसी बहुत जरूरी है। और सर अगर मैं बोलूँ कि इन सारी चीजों के लिए तो मेरा जो अपना जो सेल्फ प्रिपरेशन वाला पार्ट है सर, मैंने ना टीएटी के लिए थीम्स होती हैं, तो क्या करते हैं टीएटी के लिए ना सब लोग क्या करते हैं इधर उधर से कुछ भी थीम्स उठा रहे होते हैं। मतलब मेजोरिटी में क्या होता है कि हम लोग बहुत बड़े लेवल की स्टोरी बनाना चाह रहे होते हैं, बट सर हमें अगर हम थोड़ा सा खुद पे ही सोचे ना तो हमने कहीं ना कहीं काफी सारे काम किए होते हैं। तो मैंने अपनी जो कॉपी है ना उसमें हर चीज का एक सेक्शन बनाया, जैसे स्कूल का एक सेक्शन बना दिया, तो स्कूल में मैंने क्या क्या पार्ट किया, जैसे स्कूल में मैंने जो है एनसीसी किया है, तो एनसीसी पे एक स्टोरी तो मैं बना ही सकता हूँ क्योंकि मेरे रियल लाइफ एक्शंस आएंगे। स्कूल में मैं I was the head boy, तो ऐसे करके स्कूल में जो भी इवेंट्स मैंने किए हैं वो सारे इवेंट्स का मैंने जो है मेन हेडलाइन लिख ली और फिर उनके ऊपर सोचा कि इनके ऊपर स्टोरी कैसे बन सकती है, क्योंकि अगर if I was a head boy तो मैंने कोई ना कोई तो एक बड़ा काम किया ही होगा उस टाइम पर, नहीं भी किया तो किसी और को करते हुए देखा होगा, तो वो एक्शंस मैं यहाँ लिख सकता हूँ क्योंकि वो लाइफ मैंने जी है। ऐसे करके जैसे कॉलेज, एनजीओ और सोसाइटीज, ये सब, तो इन सब चीजों में मैंने ये सारी चीजें लिखी, तो सर इसने मेरे को बहुत हेल्प किया इंटरव्यू में भी और टीएटी में भी, क्योंकि टीएटी में ना मेरी जितनी स्टोरीज होती थी वो मेरी पर्सनल लेवल पर आ रही होती थी, मतलब अगर कोई भी स्टोरी है तो मैं उसको पर्सनलाइज तरीके से लिख रहा होता था, तो ये था। और सर इंटरव्यू के टाइम पर भी ये सारी चीजें हम बता ही पाते हैं। और दूसरी चीज सर जीटीओ के लिए तो मैंने आपको बताया कि कर्नल एमपी सर थे इमाज में, तो उनसे मैंने जो गाइडेंस लिया वहां से सब कुछ हो गया था। एंड the role of इसमें जो पार्ट था, सर एक मिनट, मेरे को कोचिंग वाला मेंशन करना है इसमें।
तेरी मर्जी।
ओके, मुझे लगा आप नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछोगे सेपरेटली।
नहीं, मेरा हो गया, ये जो खत्म होने वाला है अभी तो, इसलिए बस तू रैप अप करते हैं।
ओके ओके ओके। हाँ, तो सर उसके बाद जो है एक प्रॉपर नॉलेज ऑफ ओएलक्यू जो वाला जो पार्ट होता है ना, उसके लिए मैंने गाइडेंस ली थी पंकज सर से, विंग कमांडर पंकज बजाज है। तो इससे पहले वाले सेशन में भी उनका नाम दिया था। सर उनका जो रियल मीनिंग था ओएलक्यू उसका समझाने का तरीका, मतलब उन्होंने ना पहले 4-5 क्लास में हमें सिर्फ ओएलक्यू समझाई है। क्या हुआ है कि उन्होंने ये बताया कि भाई ओएलक्यू का क्या मीनिंग क्या है, तो हर एक ओएलक्यू पर उन्होंने मेरे से 5-5 एग्जाम्पल्स लिखवाए हैं। तो सर यहाँ से क्या हुआ कि अब पूरे के पूरे ओएलक्यू में मेरे पास जो है नहीं भी कहोगे तो 50-60 एग्जाम्पल मिल जाएंगे अगर वो मिक्स भी हो रहे हैं तो। तो 50-60 एग्जाम्पल से ना 50-60 अलग अलग थीम्स निकल रही हैं। तो मुझे ओएलक्यू के वो 4 क्लास के बाद ना मुझे ऐसा रियलाइज हुआ कि यार मैंने ओएलक्यू तो मेरे अंदर बहुत पहले से थी, लेकिन <laughs> अभी तक रिकमेंडेशन नहीं हो रहा था। तो वो वाला जो है वो एक बहुत बड़ा रोल था, मतलब उनका जो गाइडेंस था that was not only towards the SSB, उन्होंने मेरे को जो है रियल लाइफ गाइडेंस वाला कह सकते हैं ना कि एक जो है रियल लाइफ में भी हम लोग वो सारी चीजें फॉलो कर सकते हैं, तो वो एक बहुत बढ़िया था। और उसके बाद सर रही बात आपका स्क्रीनिंग प्रोसेस का, वो तो मैं ऑलरेडी बता दिया था। तो मेरा मैसेज यही है कि अगर वो बंदा कोई भी बंदा अपीयरिंग है, कॉलेज वॉलेज में जा रहा है, तो यार एनजीओज वगैरह को ज्वाइन करो, सोसाइटीज ज्वाइन करो, क्योंकि ये आपको एक प्लेटफॉर्म देंगी to grow yourself.
Exposure.
एक्सपोजर मिलेगा। रिस्पॉन्सिबिलिटी वाला जो फैक्टर है सर, वो सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी वाला, वो बढ़िया हो जाता है इससे। मतलब इतनी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज आ रही है, इतने सारे नए नए तरीके के लोगों को हैंडल कर रहे हैं, तो इससे बहुत सही चीज हो जाती है। मतलब एनजीओ इवेंट्स में तो मैं जब काइंड विंग्स में था तो सर वहां पर ना मेरे को पूरा एक स्लम दे रखा था कि इस स्लम में हमें पढ़ाना है बच्चों को। मतलब ये लोग क्या करते हैं कि संडे संडे हम लोग जाकर के स्लम एरियाज में पढ़ाते हैं, और उसके बाद फिर क्लीननेस ड्राइव हो रही है, तो सर उसमें बड़े बड़े लोग आ रहे हैं, लेकिन मैं क्या कर रहा हूँ कि पूरे इवेंट में हैंडलिंग वाला पार्ट कर रहे हैं, मैनेजमेंट का पार्ट कर रहे हैं, तो यहाँ से रिस्पॉन्सिबिलिटी फैक्टर बढ़ जाता है। तो अगर कोई दिल्ली यूनिवर्सिटी में भी है, he can join, क्योंकि I share the link. तो सर ये काफी बढ़िया प्लेटफॉर्म लगता है मुझे। और उसके बाद अपने कॉलेज की सोसाइटीज भी तुम ज्वाइन कर सकते हो यार, और उनमें क्या है कि वो भी तुम्हें काफी ज्यादा एक्सपोजर देती है। अदर देन that जो सेल्फ वाला पार्ट है सर, उसमें तो मुझे तीन ही चीजें लगती हैं कि एक तो गिव अप नहीं करना, एसएसबी एक लंबी जर्नी है, जल्दी हो जाए तो बहुत ही बढ़िया है, नहीं भी होगा तो होगा जरूर, बस जस्ट कंटिन्यूअसली इंप्रूव योरसेल्फ। तो जो कंटिन्यूअस इंप्रूवमेंट वाला पार्ट है ना, जो भी स्क्रीन आउट या कॉन्फ्रेंस आउट आ रहा है, एक बार लिख लो कि यार क्या पंगा हुआ, क्योंकि जो ट्रेन की जर्नी है ना उसमें आधी जर्नी तो यहीं काट लो कि क्या पंगा हुआ, थोड़ा बहुत रिवाइज करते करते। और कॉन्फ्रेंस आउट में भी सेम चीज सर, मैंने तो कॉन्फ्रेंस आउट में आप ना जो है उसके अकॉर्डिंग भी लिख सकते हो। जैसे टास्क 1 अगर मैं बोलूँ साइक टास्क, तो साइकोलॉजी में क्या क्या ब्लंडर्स किए हैं वो सारे लिख लो। टीएटी में क्या क्या 12 की 12 टीएटी, 11 के 11 टीएटी पूरी मैं जो है उनकी थीम्स लिख लेता था। तो ये सब हेल्प करती है नेक्स्ट अटेम्प्ट में। और सर तीसरी चीज, लिखो, जितना ज्यादा लिख सकते हैं ना उतना ज्यादा बेटर है। मतलब अगर मुझे कोई एक एग्जांपल याद है तो मैं उसको याद ही नहीं छोड़ना, उसको लिख लेना है। जितना ज्यादा लिखेंगे ना सर, ये चीजें हेल्प करती हैं, क्योंकि माइंड में ना ये सब चीजें दोबारा चलता रहता है। तो जितना ज्यादा लिख सकते हैं उतना ज्यादा लिखेंगे। और कंसिस्टेंसी, और सर बाकी तो वही है कि यार लाइफ में ना सारी चीजें होंगी, बट थोड़ा बहुत साइड में चिल वगैरह तो चलता ही है। और रनिंग वगैरह का भी कर सकते हैं कि क्योंकि वही है कि सर एक चीज मतलब मोनोटोन ना रहे थोड़े, अगर जब एसएसबी की तैयारी कर रहे हैं तो फिर थोड़ा सा ब्रेक दे दिया, नहीं तो इधर उधर कर लिया।
Great. Thank you so much, Deepak, for accepting my invitation. And I'm sure last 1 hour was very, knowledgeable for all aspirants.
Thank you sir.
And we wish you all the best for your training at IMA. अपना ध्यान रखना दोस्त, और जब भी वापस 15 आएगा तो मिल एक बार मैसेज डाल देना।
Yes sir.
और बाकी thank you so much again.
हाँ श्योर सर।
And guys, if you like this video, please like, share and subscribe. We post video every Sunday 1 PM for you. Take care and love you all. Jai Hind.